हेलो एवरीवन, मैं हूं विंध्या और आज मैं ड्रेप करने वाली हूं Zari Art Silk Saree. तो हम ये वाइट साड़ी हमने यूज़ की है एंड then हम यूज़ करने वाले हैं शेप वेयर। आप चाहे तो पेटीकोट भी यूज़ करते हैं बट शेप वेयर ज़्यादा अच्छा रहेगा। और आपको पहले ही हील्स वेयर कर लेनी है। अगर आप हील्स वेयर नहीं करेंगे पहले से तो जो है आपकी जो साड़ी थोड़ी सी उठी उठी सी दिखेगी। और हम इसे साड़ी को हमेशा लेफ़्ट टू राइट की ओर ड्रेप करेंगे और साड़ी को टाइट करते हुए ड्रेप करेंगे, नहीं तो वो अजीब सी साड़ी दिखती थोड़ी सी और रिंकल्स रिंकल्स दिखते हैं। इस तरीके से हम थंब की सहायता से और जब आपको लगे थोड़ा सा हैंड का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे बीचों बीच में हम साड़ी को छोड़ देंगे टक करने के बाद। एंड then हम पल्लू को लेंगे इस तरीके से राउंड करते हुए और फिर हम इसे शोल्डर पे रख लेंगे। अभी हम सिर्फ टेम्परेरी रखेंगे, पहले हम इसकी प्लेट्स बनाएंगे। तो प्लेट्स हम इस तरीके से होल्ड करेंगे एंड then इस तरीके से छोटी छोटी प्लेट्स बनाते हुए हम पाँच छः के करीब प्लेट बना लेंगे। अभी आपको इतनी अच्छे से नहीं दिखेगी पर जो है जैसे पूरी बन जाएगी और जब हम इसे सेट करेंगे तो अच्छे से सेट हो जाएगी, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट साड़ी है तो इसलिए आपको इतने अच्छे से शो भी नहीं होगा। और इस तरीके की जैसे आप देख पा रहे हैं। अगर आपको ये साड़ी की लिंक चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट कर देना, मैं आपको साड़ी की लिंक दे दूँगी। और इस तरीके से आपको जो है पिन अंदर से सेफ कर लेना है, सिक्योर कर लेना है, ताकि जो है आपकी जो प्लेट है वो बिगड़े ना, आपने जो इतनी मेहनत करी हुई है। एंड then जो है हम प्लेट्स बना लेंगे। जो सबसे ऊपर वाली जो प्लेट है आप हमेशा से बड़ी बनाइएगा। और जिस तरीके से मैंने थ्री फिंगर के सहायता से ली है प्लेट्स बनाने, वैसे ही आप लीजिएगा और फिंगर से आप इस तरीके से होल्ड करिएगा। और फिर उसके बाद हम ये सेट कर लेते हैं साड़ी, सॉरी प्लेट सेट कर लेते हैं। बीच में ये कर्टन थोड़ा सा हवा के कारण इधर आ रहा था तो मुझे ठीक करना पड़ा। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपको इस तरीके से सेट करना है। ऊपर वाली जो प्लेट है इस तरीके से आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं। अंदर की कंपैरिजन में हम उसको थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। अंदर वाली भले छोटे दिखे बट ऊपर से वो ऐसे अलग से छोटी सी नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो अलग से दिखती है, उठी उठी सी दिखती है, इसलिए हम उसे बड़ा कर लेंगे, सामने से सेट कर लेंगे। अब हम जो है पल्लू सेट कर लेते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, पल्लू को जो है हम हमेशा ऊपर वाली प्लेट को बड़ा बनाएंगे, उसके बाद हम जो प्लेट्स को छोटा करते करते छोटा कर सकते हैं। बाकी ऊपर वाली प्लेट्स का बड़ा बनाने का फ़ायदा ये है कि जो आपकी जो बाकी की जो प्लेट्स रहती हैं वो जो है कभी कुछ जो प्लेट है वो बड़ी भी बन जाती है, पर आपको वो बार बार सेट करने की दिक्कत नहीं रहेगी अगर आप ऊपर वाली जो प्लेट है वो बड़ी बनाएंगे तो। इस तरीके से हम प्लेट जो है एडजस्ट कर लेते हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं। एंड then हम उसके बाद उसे जो है अपने लेफ़्ट नी की सहायता से थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे ताकि जो प्लेट्स है वो अच्छे से सेट हो जाए और बनी रहे, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम उसे सेट कर पाएँ। जैसा कि आपको आगे दिखाऊंगी मैं। ये देखिए, इस तरीके से लेफ़्ट वाले ही नी की हेल्प से आप इसे ठीक करेंगे, क्योंकि राइट वाले से करेंगे थोड़ा सा साड़ी उलझने का डर रहता है।
ये जो साइड वाली प्लेट्स हैं इसे भी हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ये परफेक्ट बन जाए, आपको थोड़ा इसे एडजस्ट करना ही पड़ेगा, उसके बाद ये एडजस्ट होगी। तो हम यहाँ पे ये पिन से सिक्योर कर लेते हैं पल्लू को। एंड then ये सिक्योर करने के बाद जो हमारा फाइनल लुक आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। हाँ, थोड़ा सा आपको ये यहाँ से फ्रंट वाली जो प्लेट्स है वो सिक्योर करनी पड़ेगी। तो ये है हमारा फाइनल लुक। इस तरीके से साड़ी पहनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।